ICC के पूरू अध्यक्ष एहसान मनी ने PCB को ICC टूनामेंटों में भारत का बहिशकार करने की सलाह दी है BCCI अध्यक्ष अनुराग ठाकुर के पाकिस्तान को लेकर दिये गए बयानों से नाराज मनी ने कहा कि PCB को ICC टूनामेंटों में भारत के खिलाफ खड़े रहना चाहिए मनी ने साथ ही कहा कि पाकिस्तान क्रिकेट के अधिकारियों को अगले सब्ता केप टाउन में होने वाली ICC कारेकारी बोर्ड की बैठक में भी इस मुद्धे को पुरजोर तरीके से उठाना चाहिए ठकर ने पाकिस्तान पर भारत के सर्जिकल स्ट्राइक के बात कहा था कि तनाव पोन स्थिती में पाकिस्तान के साथ भारत के क्रिकेट खेलने का सवाल ही नहीं उठता उन्होंने निकट भविश्य में भी पाकिस्तान के साथ दूइपक्षे क्रिकेट की संभावनाओं को खारिज किया था वही भारत ने ICC टूनामेंटों में पाकिस्तान के साथ भारत को एक ही ग्रूप में नहीं रखने की भी मांग की थी मनी ने कहा कि BCCI प्रमुख ठाकुर ने पाकिस्तान को लेकर जिस तरह के बयान दिये हैं उससे पाकिस्तान का पक्ष मजबूत हुआ है और वो ICC की बैठक में अपनी बात को ज्यादा प्रभावी ढंक से उठा सकता है पूरू ICC प्रमुख ने पाकिस्तानी बोर्ड की निंदा करते हुए कहा कि पिछले कई वरसों से PCB भारत को मनाने में जुटा हुआ है ताकि द्विपक्ष सिरीज कराई जा सके लेकिन अब साफ हो गया है कि BCCI में पाकिस्तान को लेकर कितना नगरात्मक रुख है ऐसे मे ICC के सामने पाकिस्तान का पक्ष मजबूत है और उसे अपनी बात रखनी चाहिए आल ही में PCB ने माना था कि साल 2007 के बात से ही भारत और पाकिस्तान के बीच सिरीज नहीं होने से पाकिस्तानी बोर्ड को कम से कम 10 करोड डॉलर का नुक्सान भुगतना पढ़ रहा है